जहां रियासते और हकूमते दुनिया भर में पॉपिलिस्ट ये पॉपिलर डिसिजिन्स नहीं ले रहे हैं अपना अलेक्शन सामने रख के फैसले नहीं ले रहे हैं लेकिन जो WHO World Health Organization के गाइडलाइन्स है जो अपने डॉक्टर्स है अपने मुल्क के साइंटिस है उनके राए को इंप्लिमेंट गरते हुए वो अपने अवाम का सहथ का तहफ़स भी कर रहे हैं जान को बचा रहे हैं अपने फ्रंट L sa Caménergie का भी तहफ़स कर रहे हैं और अपना मुतासिश तब कब ख्याल भी रख रहे हैं अफसोस के साथ पाकिस्तान में हमारा एक वो क्यादत की बहरान की वज़ा से इस वक्त तक All of Government अप्रोच तो दूर की बात है वो नैशनल यूनिटी भी काइन नहीं है अच्छा इस वक्त तो वजिर आजम सहाब ने यह कहीं दिया कि सूबों के हाथ में अख्यार दे दिया जो चाहें कर लें तो अब सिंध हकूमत क्या करेगी हम अपना पूरा कोशिश करेंगे किंसेंसिस बिनाने के लिए भी और हमारा फॉरम पे मिल्जूद है कि हम मुल्क भर में कोई किंसेंसिस बिनाए लेकिन कोई एक सूबा का जो अफिशिंसी है अगर वो अकेला करने के कोशिश करें वो अतना अफिशिंट नहीं होगा आप एक सूबा में अगर आपने ट्रेडर्स या बिजनिसेज या इंडिस्ट्रीज पे किसी किसिम का रिस्ट्रिक्शन लगाना है और वो रिस्ट्रिक्शन दूसरी सूबे वे नहीं है साथ साथ आपके वो फाकी नमाइन दे आपके रिस्ट्रिक्शन पे तिंकीद करते रहेंगे तो फिर उसको practically implement करना मुश्किल होगा सिंद हुकूमत काफी clear नजर आ रही है आपकी बातों से कि क्या होना चाहिए कैसे होना चाहिए अपने limited resources में इस वकट आपने अगर पूछा जाया आपसे किस तरह से prioritize किया है चीजों को तो आप क्या बताएंगे हमने जो सबसे main priority रखा है वो अपना healthcare का capacity में इजाफा करने के लिए और अपना इस वबास से लड़ने के लिए सबसे ज्यादा जानों बचाने के लिए वो हमारा सबसे पहले तरजी है इस वक इसलिए जिस तेजी से इस बीमारी में इजाफा हो रहा है हमें डर है खासतोर पर ये रिलाक्सेशन के बाद और ये डॉक्टर्स भी कह रहे हैं डॉक्टर्स नेसिस जो लोहर से लेके कराची तक प्रेस कांफरेंस कर रहे हैं कि हमारा healthcare का निजाम जो है ये इस लोड को नहीं ले सकेंगे तो हम अपना पूरा capacity के साथ महदूद विसायल के साथ हमारा isolation, quarantine, critical care हर लेवल का हम इजाफा करने के कोशिश कर रहे हैं और हर सभाय हकूमत को वफाकी हकूमत का मदद चाहिए होगा बिलकुल impossible है कि सभाय हकूमत का सलाना health budget जो वैसे underfunded था जो वैसे उनको पूरा नहीं दिया जाता था कि वो उस पैसा के साथ ग्लोबल वबा का मकाबला करें हम अपने पूरा जो सभाय resources है इस पे focus कर रहे हैं और अपील कर रहे हैं वफाकी हकूमत की तरफ से कि हमें अपना health care के अजाफा में करने में मदद करें और हम अपने गरीब अवाम के इस lockdown का मतासरीन का मदद करने में मदद करें ये सिर्फ बेन अजीर income support program की जो recipients है वहाँ तक मحدود नहीं है ये बात अच्छा लेकिन health जो है ये एक गलत फहिमी होगी कि अठारवी तर्मीम के बाद से पहले सुड़ी सुभाई हुकूमत का कोई रोल ने था सहत के निजाम पे अठारवी तर्मीम से पहले भी सुभाई हुकूमत का रोल था health care के निजाम में और जब वफाक सिंद के hospitals चीनना चाहते हैं चाहँ वो NICVD हो ये JPMC हो तो तब ठारवी तर्मीम उनको नजर नहीं आता जब एक गलोमल पैंडेमिक आया है जो एक आम सूरतयाल नहीं है जिसको आप एक जंग की तरह ही देख सकते हैं तो तब वो कहते हैं कि अधारवी तर्मीम पे रिलाइ करते हैं अगर ऐसा है तो हमारा पास क्यों एक नाशनल डिसास्टर मैनेजमेंट का अथॉरिटी है या हमारा वफाकी हेल्थ सेकेटरी क्यों है इसलिए कि इस किसम के सुरतहाल में हमें मिल के काम करना चाहिए जब अभी सहलाब आता है वो सिर्फ एक सुबा बे नहीं आता जब एक जंग होता है वो से पुरा मुल्क लड़ता है हमें इस किसम इस तरीके से सोचना है हमने एक मुल्क बन के सोचना है वजीर आजम का ये बहुत गेर जिमदाराना स्टेटमेंस है सोचना चाहिए जब आप एक मुल्क का वजीर आजम हो कि आपका बयानात का क्या असर हो सकता है अगर किसी सुबा इस वबा से लर रहे हैं और हर रिसॉर्स हर मैने कम हो ज्यादा वो कोशिश तो पूरा कर रहे हैं और उसके उपर वफाक की तरफ से ये पेगाम है कि आप अकेले हो तो उसका वफाक के लिए भी खतरनाक कॉंसेक्वेंस हो सकते हैं ये पहली दफ़ा होगा जहां वफाक और वजीर आजम सुबह से लातालकी के आईलान कर रहे हैं ग्लोबल पैंडेमिक के दोरान जहां पुरी दुनिया में एक ओल अफ गवर्मन्ट अप्रोच वजीर आजम से लेके निशले सदह तर मिल के मकादले कर रहे हैं पाकिस्तान का वजीर आजम का ये कहना कि ये हमारा जिमदारी नहीं है अफसोस की बात है ऐसा क्यों तास्र जा रहा है इस वक्त के बाकी सुबें भी अपना-पना काम कर रहे हैं लेकिन विफाक के साथ सिंध हकूमत की एक टसल सी क्यों नजर आ रही है और वो अपना नालाइकी और अपना नाएहली को चपाने के लिए वो सबसे कामयाब उस सबसे महनत करने वाला सुबा को तक्कीत करने शाना बनाए है जबकि इस वक्त हमें असब एक होके चलना है जहां बैतर काम हो रहा है उससे सीखना है अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि जहां बैतर काम हो रहा है वफाकी हकूमत का कोशिश है कि उस काम को सैबिटाज किया जाए चाब ये बात तो बड़ी वाज़ है कि पाकिस्तान के पास फिनाशिली इतनी कपैसिजी नहीं है इस वक्त कि वो इस ग्लोबल पैंटामिक का मकाबला कर सके हैं इसके लिए वजीर आदम इमरान खान ने कुछ कोशिशें शुरू की हैं टेलेथान्स हैं ओवर्सीज पाकिस्तानी हैं उनसे वो अपील कर रहे हैं कि उनके बनाय हुए फंड में अतिया करें वो रकूम तो आप किस तरह देखते हैं इस एफट को जरूर फंड रेजिंग फंड बनाना इस वक्त जरूरी बिल्कुल है लेकिन वजीर आदम को भी ये समझना चाहिए कि हर मसला का हल चंडा खटा करना सिर्फ नहीं है ये एक ग्लोबल पैंडेमिक है अगर फिस्कल स्पेस नहीं है खान साब का जिमदारी है जैसे वफाकी हकूमत का जिमदारी है महीशत चलाना अब इस वक्त वफाकी हकूमत का जिमदारी है कि फिस्कल स्पेस बनाओ वफाकी हकूमत के जिमदारी है कि अगर महीशत का जो कमजोर होता जा रहा है उसका असर हमारे अवाम पे है इस ग्लोबल पैंडेमिक का भी वज़ा से इस लॉक्टाम की वज़ा से जो भी वज़ा है उन मतासरिय का मदद करें उसके लिए हमें वो फाइनाशल स्पेस बनाना परेगा अच्छा इन हालात में अगर एक पुलिटिकल हमको बात कर रहे हैं तो उसमें ये कि पार्लिमेंट का इजलास बुलाने का भी एक मतालबा सामने आया है आपके खाल में ये मतालबा इन हालात में ठीक है अगर एक्जेक्टिव काम कर रहा है और जुडिश्टरी काम कर रहा है तो पार्लिमन को भी अपना रोल अदा करना चाहिए अब एक ग्लोबल वबा भी है और स्पीकर साब का चैमन सैनिट का और हुकूमत का जिमधारी है अगर पार्लिमन बिलाया जा रहा है उनको ऑपोजिशन के साथ बैठ कर वो स्टेप्स लेना चाहिए ताके हम अपने मेंबर्स का जिंदगीय सहत को भी बचा सके तो हमें वो स्टेप्स लेना परेंगे संजीद के सोचना परेगा अगर आपको एक लाइन में बताना हो कि विफाकी हकूमत के फैसलों में किस चीज़ की कमी है तो वो क्या होगी इस वक्त हमारा कियादत का बुरान है कियादत का जिमदारी है कि एक नाशनल क्राइसिस के मौके पे आप वो मुश्किल फैसले ले जो बले आपका अलेक्शन के लिए घलत फैसले हो आपका अलेक्टॉरली नुकसान पहुंचे लेकिन आपका मुल्क के लिए बैतर फैसले ह आपके मुल्क के अवाम के लिए बैफर फैसले हो अच्छा हमने कुरोना से मुतलिक बहुत सी ऐसी बाते की जो बड़े स्केल पे मुझतमिल थी अगर मैं थोड़ा सा परसनली आप से पूछना ये चाहूं कि बिलावल भुटो जर्दारी के लिए सोशल डिस्टेंसिंग का ये दौर कैसा गुजर रहा है क्या खुद को एक्स्प्लोर करने का कोई मौका नहीं मिलता है एस इन काम तो चल रहा है फेस्टाइम, वाटसाइप, स्काइप, जितना हम ख्याल कर सकते हैं सोशल डिस्टेंसिंग का तो फिर भी अगर जहन ज्यादा ठक जाए तो किस चीज़ का सहारा लेते हैं किताबों का या कोई सीरीज वगरा देखना पसका है इसके लिए मैंने रिसेंटली पहले मैं ज्यादा नॉन फिक्षिन परता था लेगिन जब से ये करोना और बाकी सब कुछ चल रहा है थोरा सा अपना माइंड को ब्रेक देने के लिए मैं फिक्षिन वाले बुक्स हैं उनको फोरा टाइम दे रहा हूँ आप बतार एक लीडर के एक नौजवान लीडर के क्या कहना चाहेंगे अपनी एज ग्रुप के लिगों को कि इस वक्त का सबसे बहतर फाइदा वो कैसे और क्या उठा सकते हैं इसकर आप अज बाइदा कशलन एक ब्रेंग्ट है यहा है। कि गड देनर कारोना ने काफी मिसायल पेदे कि यह एंहर čालिंज का आप जब पर ग्राइस्स के बाड हम वो जाषिस के बाड हम वो चैलिंजस का हल निकालते हैं जो सिसाइटी को प्लेकरते हैं तो कुरोना का वबा के बाद भी हमें अपने इनक्वालिटीस के बारे में सोचना परेगा और उनको अड्रेस करने का मौका में लेगा इंशाला ताला Thank you very much beloved Bhutta Zardari for talking to BBC Urdu शित्रिया